देखिए, अगर आपके सैमसंग के किसी भी फ़ोन में जब आप password चेंज करने जाते हैं अपने सैमसंग अकाउंट का, तो यहाँ पर लिखकर आता है incorrect password, enter your Samsung account password. अब यहाँ पर आप करंट password डालते हैं बट वो इनकरेक्ट बताता है। तो अब आप password कैसे चेंज करें? तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ से बाहर निकलना है, नीचे कैंसिल पे क्लिक करें एंड यहाँ पर आप अपने सैमसंग अकाउंट पे नाम पे क्लिक करें, नीचे आए सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी पे क्लिक करें एंड यहाँ पर अब आपको अकाउंट रिकवरी मेथड पे जाना है। यहाँ पर आपका ईमेल आईडी होगा, आपसे password पूछेगा। अब आपको password याद नहीं है तो आपको यहाँ पर फॉरगेट password पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर रीसेट password का ऑप्शन है, तो आप अपना ईमेल डालें, जिस भी ईमेल से सैमसंग अकाउंट बना हुआ है। ईमेल डालने के बाद रीसेट password पे क्लिक करें। अब यहाँ पर आपको ये वाला फ़ोन नंबर डालना है। ध्यान रखें शुरुआत नाइन वन से करें, जो भी आपका फ़ोन नंबर है यहाँ पर नाइन वन शुरू करें, उसके बाद अपना फ़ोन नंबर डालें, ठीक है, नहीं तो एरर आएगा। कंटिन्यू करें। अब यहाँ पर आपको ईमेल पे कोड चाहिए या फ़ोन नंबर पे कोड चाहिए, तो मुझे चाहिए ईमेल पे कोड, ठीक है, कंटिन्यू करता हूँ। अब यहाँ पर गो टू इनबॉक्स यहीं से चले जाएं या फिर आप इनबॉक्स अपने जीमेल ऐप में चले जाएं यहाँ से। तो देखिए एक मेल आ गया है, इस पर क्लिक करें। यहाँ पर आपको रीसेट password का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करें। यहाँ पे आप न्यू password यहाँ से बना सकते हैं। देखिए यहाँ पर आप न्यू password बना तो लेंगे, लेकिन password कैसा होना चाहिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं। देखिए मैंने एक password बना के रखा है, स्ट्रॉन्ग password. आप यहाँ पर देख सकते हैं कैपिटल वर्ड होने चाहिए, स्मॉल होने चाहिए, नंबर एंड डॉलर सब होने चाहिए। इस तरीके का आपको password बनाना है। तो मैं इसे कॉपी कर लूँगा यहाँ से, आप भी इसी टाइप का एक password बना ले। एंड यहाँ पर मैं इधर पेस्ट करूँगा एंड यहाँ पर इधर पेस्ट करूँगा, ठीक है। एंड इसके बाद यहाँ पर जैसे ही मैं नेक्स्ट करूँगा तो ये मेरा password चेंज हो जाएगा। मैं नहीं कर रहा हूँ बट आप नेक्स्ट पे क्लिक करें एंड password चेंज कर लें।